Right arm round the wicket, अच्छी गेंद पिच होने के बाद अंदर की तरफ़ आई, नजदीकी रन पूरा किया।
अकरम को साथ निभाना होगा बढ़िया तरीके से। और इस बार हेलीकॉप्टर शॉट, हवा में खेला हुआ शॉट, बिल्कुल सेफ़, बैंक की तरह छह रन के लिए।
बहुत आकर्षक अंदाज और अब इसी तरह के शॉटों की आवश्यकता है। शारिक इलेवन भोपाल को एक बड़ा टारगेट सेट करना है। जानते हैं कि केरल की टीम ने पिछला मुकाबला जीता है, आत्मविश्वास से भरे हुए खिलाड़ी हैं उनके। चौथा ओवर चल रहा है, स्कोर पहुँच चुका है इस छह रन के इजाफे के साथ चवालीस रन, दो विकेट के नुकसान पर। इसके बाद दो ओवर और बाकी बचे रहेंगे। गेंदबाजी कर रहे हैं Riyaz, right arm over the wicket. उनके सामने है बल्लेबाज अकरम टीम। इस बार स्लॉट में गेंद, लॉफ्टेड स्ट्रोक मिड ऑन के ऊपर से। दर्शकों ने भी सोचा कि जाने दिया जाए गेंद को, क्योंकि उनके हाथ में यह कैच नहीं आने वाला है। आकर्षक शॉट, खराब गेंद, अर्धशतक पूरा हुआ शारिक इलेवन का। तिरपन रन, दो विकेट के नुकसान पर तीन दशमलव चार ओवर के खेल में। रियाज को परेशान किया है, सोलह रन आ चुके हैं मुजफ्फर इस ओवर में, और जो एक छक्का लगाया था विशेष रूप से।
और ये बड़ा शॉट लगाया, शानदार, लाजवाब, कमाल का शॉट ये छह रन के लिए। बहुत बढ़िया टाइमिंग, हल्का सा कदमों का इस्तेमाल किया था और नतीजा आपके सामने एक मैक्सिमम। बहुत देर तक गेंद हवा में ट्रैवल कर रही थी, हैवी बॉल का यहाँ पर इस्तेमाल किया जा रहा है। फुल टॉस चैंपियन, अच्छी बॉल होती है, हार्ड बॉल होती है, अच्छी बैट पे आती है और बहुत जी हाँ बिल्कुल।
यहाँ से बची हैं तीन गेंदें।
ये उठाकर खेला हुआ शॉट फिर से, क्या खतरा है इस बार? खतरा नहीं, बाउंड्री लाइन के बाहर छह रन के लिए। बहुत बढ़िया संपर्क हुआ है, मजेदार आवाज आई, शानदार, जहाँ खेलना चाह रहे थे वहाँ पर खेलने में कामयाब हुए और छह रन हासिल किए हैं AKRAM BONI ने। बिल्कुल राइट टाइम ये छक्का मारा उन्होंने शेर दिली के साथ। दामू सर।
अठहत्तर पे पाँच और अकरम का व्यक्तिगत स्कोर दस गेंदों पर सत्ताईस रन, चौथा छक्का उनके।